जहिन दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेर यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज सुप्रेम कोड़ से एक ऐसा केस है जो बार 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 तारीख पर तारीख मिलती रही लेकिन फैसला नहीं हुआ और ये केस जोड़ा है वन रैंक वन पैंशन स्कीम के इंप्लिमेंटेशन से तो सुप्रेम कोड़ की तरफ से लाश्ट विक यानि कि 30 जुलाई को एक जवरदस्त डिसीजन दिया गया है डिसीजन तो लिया गया था 23 जुलाई को ही उसके बाद लास्ट अपॉर्चनिटी दी थी 30 जुलाई के लेकिन 30 जुलाई पर भी क्या निकला वो मैं आपको बताऊंगा मसला क्या है मोटी मोटी चीज बता देता हूँ सुप्रेम कोट की जब सुनवाई नहीं हुई उनके आदेशों का सरकार की तरफ से पालन नहीं किया गया तो सुप्रेम कोट ने गवर्मेंट को 2 लाख रुपे का जुर्माना भी लगाया है और फिर कहा है कि जल्दी से जल् मरतक आप डिसीजन लीजिए नहीं तो हम 10% बढ़ा के ओधर पास करेंगे और जो 2 लाख रुपे का जुर्माना लगाया उसको पूर सैनिक वेलफेर करने आणके खाते में जमा करने का आदेश दिया आईए देखते हैं क्या था केस क्यों सुप्रेम कोट इतना सक्त हुआ और किसका था फेलियर ये पूरी कहानी देखिये तो दोस्तों पहले हम थोड़ा सा बैक में चलते हैं और ये जो मसला है ये जो तारीख है ये 23 जुलाई की तारीख का हम जिकर करेंगे और इसमें बताना चाहता हूँ कि ये के सुप्रेम कोट में कैसे पहुँचा एक मसला पूर सेनकों की पैंसन से जुड़ा हुआ और उन्होंने दो हजार सोले के अंदर एफटी रीजिनल बेंच कोची में कोट केस किया जहां से उनके फेवर में फैसला मिला और वो फैसला आया दो हजार एक्कीस में लेकिन सरकार ने उसको एंप्लिमेंट नहीं किया और सरकार चली गई सुप्रिम कोट के अंदर और वहां पर ये केस एक के बाद एक एक के बाद एक तारीक पर तारीक है मिलती रही जैसे के आपके सामने यहां पर है यह सारी देखे कहानी 23 जुलाई को दि मैटर वाज कॉल फोर हीरिंग टूडे और यहां पर इन्होंने कहा था था थ इनल बेंच कोची ओन साथ दिसंबर 2021 और ये एपिलेंट को इंप्लिमेंट करना था लेकिन उन्होंने इंप्लिमेंट नहीं किया और वो कोट में सुप्रिम कोट में ये केस लेकर आए यहां पर कोष बार बार रिपीटिडली एड जोन हुआ यानि तारीक मिली तारीक पर तारीक मिलती गई तो इस बार कोट ने सक्त लहजा अपनाया और कहा कि इन दिस सरकमस्टेंसिस यानि इन हालातों में वी आर इंकलाइन टू इंपोज एक्जेम्पिलरी कॉस्ट और आंसो डारेक्ट जो पैंसनर्स हैं उनको बीस परसेंट बढ़ा के पैंसन दी जाए वार जेम्प्लरी कॉस्ट एंपोइट करने के लिए कहा थोपने के लिए क्या पनिस करने के लिए कहा तो उन्होंने लास्ट अपोर्चुनेटी देकर अगली तारीक कर दी 30 जुलाई 2024 की एक और लास्ट अपोर्चुनेटी दिया और उसके बाद क्या निकल कर आया जब 30 जुलाई को देखिए जो के आपके सामने है 30 जुलाई 2024 को फिर ये मैटर सुनवाई के लिए आया और वहाँ पर ये जो मैटर था ये मैटर चला था तंजीव खन्नाजी और Honorable Justice महादेवन के बेंच सुन रही थी और सरकार की तरफ से एक लंबी चोड़ी फोज ये खड़ी थी वकीलों की जहाँ पर एक नहीं दो नहीं बलकि आठ आठ एड़ोकेट ये केस लड़ रहे थे पूर सेनकों के खिलाप One Ring One Pension के मसले पर पहले देखिए मिसेज एस्वरिया भाटी ASJ ASJ होते हैं Additional Solicitor General Additional Solicitor General भी Advocate होता है वो Attorney General को Assist करता है उसको Solicitor General बोलते हैं और Attorney General भी Advocate होता है यानि कि यहाँ पर ये थोड़ा समझने की बात है कि Lawyer, Advocate, Attorney General, Solicitor General ये सब क्या है जब एक इनसान Law की Study कर लेता है, कानून की पढ़ाई करके पास हो जाता है तो उसको Lawyer कहते हैं और जब वो Lawyer BCI यानि Bar Council of India का Written Exam पास कर लेता है तो उसको Advocate कहते हैं वो फिर किसी का Case लड़ने का अधकार उसको मिल जाता है अब जब एक कोई भी Advocate जब Central Government का Case लड़ता है तो उसको भूलते है Attorney General और उसको जो Assist करता है उसको भूलते है Solicitor General और ये है Additional Solicitor General तो ये सभी Advocate ही होते हैं लेकिन ज़े जगे पर काम करते हैं उसके हिसाब से उनका नाम आजाता है उनका designation आजाता है मान लिए को इस्टेट गवर्मेंट की तरफ से पीड़त का Case लड़ रहा है तो उसको Public Prosecutor कहते हैं इस तरीके से अलग-अलग नाम है तो यहाँ पर ये पूरी फौज ये Case लड़ रही थी सरकार की तरफ से पूर सेनकों के वारोपी से related मसले में तो यहाँ पर जो order पास हुआ है बुक किस तरीके से हुआ है यहाँ पर कहा गया है order में जैसे इनका solicitor general यानि उनके advocate आये उन्होंने क्या कहा? आते ही सबसे पहले उन्होंने pray की कि हमको time दे दे जया यानि कि हद होती है बेसर में की पिछले एक हपते ही last opportunity दिया था और फिर से एक बार time मांग लिया यानि कि अभी तक वो कोई decision नहीं ले पाए उन्होंने फिर time मांग लिया अब यहाँ पर जैस साव ने कहा कि हम आपके ऊपर penalty लगाएंगे आपको जुर्माना देंगे या फिर 10% pension बढ़ा के देंगे तो इसमें जो solicitor general थे उन्होंने क्या कहा उन्होंने कहा कि ठीक है आप हमारे उपर penalty लगा दीजिए लेकिन हमको और समय चाहिए तो इस तरीके से सरकार के उपर 2 लाख रुपे का penalty लगाई और कहा कि ये जो penalty का पैसा है इसको आप 4 हफ़ते के अंदर अंदर Armed Forces Flag Day Fund में जमा कर दें तो इस तरीके से और कहा कि इसके बाद हम आपको 14 नवंबर तक का last final समय देते हैं 14 नवंबर तक आपने इस पर अपने तरफ से clear करना है और इसके लिए 25 नवंबर की अगली तारीक दी जाती है यानि कि 14 नवंबर तक का उनको last time दिया गया और 14 नवंबर के बाद उनको decision लिया जाएगा लेकिन जो सुनवाई के लिए और 11 दिन का समय है यानि 25 तारीको hearing होगी और 14 नवंबर तक को उन्होंने अपनी जवाब उसमें submit करना है तो इस तरीके से जज साब सक्त हुए और ये आदिस पारित किया और अगर ऐसा नहीं होता है तो कहा कि हम 10% के साथ में pension enhance करने का order pass कर देंगे ये आपने देखा होगा पेपरों में भी छपी पेपरों में निकल के आई जो आपके सामने रेटायर कैप्टेनों की pension विसंतियां दूर करने में देरी क्यों OROP Supreme Court ने केंद की खिचाई की 2 लाग का जुर्माना भी लगाया 14 नवंबर तक कर दिया आकरी मौका ये सारी चीज यहाँ पर देखे ASG Additional Solicitor General ने तीन महिने का समय मांगा केन सरकार ने 14 नवंबर तक का समय दिया और कहा कि 10 फीज़ी बड़ी पेंशन का भुकतान करने का निर्देश देंगे अगर आपने 14 नवंबर तक अपनी तरफ से डिसीजन नहीं लिया तो और अगली तारीक 25 नवंबर को मुकर्र कर दी गई यानि कि 25 नवंबर को अगली तारीक है इस तरीके से 2 लाख रुपे जमा करके उन्होंने समय ले लिया है तीन महिने का और अब इस पर फैसला 25 नवंबर को आएगा तो ये थी जानकारी कि सरकार न जाने किन कारणों से अधकारी न जाने किस बज़े से जो AFT के हाई कोटों के जज्जमेंट आए पड़े हैं उनको भी इंप्लिमेंट नहीं कर रही है अभी तक ऐसे जज्जमेंट जो हमारी एक एड़ोकेट विंग कमांडर पुस्पिन धाकाजी से डिसकस हुआ था तो उन्होंने बताया 6-7 हजार ऐसे केसे से जिनके फैसला आए हुए हैं और वो एग्जीक्यूट नहीं हो रहे हैं वो सारे के सारे मसले अपर कोट यानी सरवोच नयाले में सरकार ने अपिल SLP डाद रखी हैं इस पर आपकी क्यारा है अपने कमेंट्स जरूर लखें और ये इनफोर्मेशन अपने सभी साथियों के साथ सेर करें फिर मिलेंगे आपके वेलफेर से जुड़ूई कीशे अंजानकारी के साथ अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत